Hello my dear friends, welcome back to my channel. Friends, आज जो वीडियो कवर करने वाले हैं वो है specially for class ninth and इस पूरी पीडीएफ में हम जो डिस्कस करेंगे वो doasdirected जो आते हैं फाइव नंबर के, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे। तो जल्दी से हम देख लेते हैं क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसी तरह के क्वेश्चंस आपको एग्जाम में भी पूछे जाएंगे। ओके, तो यहाँ आपको कुछ मिलेंगे फोर्टी अराउंड और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, पूरे लास्ट तक आप बने रहिएगा। ओके, जो देख लेते हैं हम। पहला क्वेश्चन आपको ये कह रहा है कि Simran knows the answer to the question. Okay, तो यहाँ पर ये आपको बोल रहा है कि इसका नेगेटिव बना दो। नेगेटिव मतलब सेंटेंस में नॉट होना चाहिए, है ना, नकारात्मक सेंटेंस बनाने की बात कर रहा है। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि उसका टेंस कौन सा है। तो टेंस पहचानने के लिए कुछ नहीं करना है, हमको सिर्फ फोकस करना है अपनी मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब पे। अब यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब तो है नहीं और मेन वर्ब जो है उसमें देखिए यहाँ पर क्या आ रहा है, एस आ रहा है। वैसे तो फर्स्ट फॉर्म क्या होता है, नो होता है, लेकिन हम यहाँ एस लगा रहे हैं। और ऐसा क्यों कर रहे हैं हम, क्योंकि हमारा जो सब्जेक्ट है वो है सिमरन, जो कि क्या है, सिंगुलर है। तो सिंपल प्रेजेंट टेंस में सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में वर्ब में क्या लगता है, वर्ब में या तो एस लगता है या ई एस लगता है, या तो एस लगता है या ई ए आई एस लगता है या ई एस लगता है, अकॉर्डिंग टू दी वर्ब। तो इस केस में आपको ये पता होना चाहिए कि अगर आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो उसके साथ क्या लगेगा, डज लगेगा, और अगर आपका सब्जेक्ट प्लूरल है तो डू लगता है। लेकिन यहाँ पर सिमरन क्या है, सिंगुलर है, एक वचन है, तो एक वचन के साथ में क्या लगता है, डज लगता है, और नॉट लगाएंगे क्योंकि इसको हमको नेगेटिव बनाना है। तो डज नॉट लगाने के बाद जैसे ही आप डज लगाओगे, यहाँ पर नो में से आपको क्या हटाना पड़ेगा, ये एस हटाना पड़ेगा और आपका सेंटेंस बन जाएगा Simran does not know the answer. देखिए ध्यान रखिएगा, सिंपल प्रेजेंट टेंस में दो हेल्पिंग वर्ब होती है, एक होती है डू और एक होती है डज। डू सारे प्लूरल और आई और यू के साथ लगती है, और जो डज होती है वो सारे सिंगुलर के साथ में लगती है। एक और ये सेंटेंस देखो, अब यहाँ लिखा है रोहन स्पीक्स इंग्लिश, इसको भी आपको क्या बनाना है, नेगेटिव बनाने के लिए बोल रहा है। अब देखो यहाँ पर, यहाँ पर रोहन जो कि सिंगुलर है, यहाँ लिखा है स्पीक्स, यहाँ पर स्पीक में एस आ रहा है, इसका मतलब ये सिंपल प्रेजेंट टेंस है। तो सिंपल प्रेजेंट टेंस की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, डज। अब यहाँ पर डज क्यों हमने यूज करी, क्योंकि रोहन जो है वो सिंगुलर है। अच्छा, यहाँ पर रोहन की जगह अगर दे होता, T H E Y they होता, तो दे होता है प्लूरल, तो दे के साथ क्या लगाते हैं हम, डू लगाते हैं। आई और यू जो होता है उसके साथ भी क्या लगता है, डू लगता है, ध्यान रखिएगा। ओके, तो हमने यहाँ पर क्या कर दिया, डज नॉट कर दिया क्योंकि नेगेटिव बनाना था, और जैसे ही डज लगाया स्पीक में से क्या हट गया, एस। ये जरूर करिएगा आप, है ना, ये छोटी छोटी चीजें हैं इसके अंदर, इसी से नंबर कट जाते हैं। तो सेंटेंस क्या हो जाएगा, Rohan does not speak English, और आपका सेंटेंस बन जाएगा। थर्ड सेंटेंस देखिए, यहाँ लिखा अनीता कट हर फिंगर, इसको आपको बोला है कि नेगेटिव बना दो, ठीक है बना देंगे, लेकिन उसके पहले हमको क्या चेक चेक करनी है, हमको चेक करनी है वर्ब। इस सेंटेंस में वर्ब क्या है, ये कट, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पर ऊपर जैसे सेंटेंस में क्या आ रहा था, यहाँ पर स्पीक्स आ रहा था, यहाँ पर नोज़ आ रहा था, लेकिन इस कट में क्या एस है क्या? बिल्कुल भी नहीं है। एस नहीं है, इसका मतलब यहाँ पर ये क्या नहीं है, सिंपल प्रेजेंट टेंस नहीं है। तो ये कौन सा टेंस हुआ? देखिए आपको कट की अगर तीन फॉर्म पता होगी ना, कट कट कट, तीनों फॉर्म क्या होती है? सेम होती है। फर्स्ट फॉर्म, सेकेंड फॉर्म और ये थर्ड फॉर्म, ठीक है। वर्ब की फोर फॉर्म्स होती हैं, हमने सीखी हैं, जो हम ये रेगुलरली किधर यूज़ करते हैं, अपने सारे टेंस में यूज़ करते हैं। तो अगर ये फर्स्ट फॉर्म ही दे रखी है और इसमें एज भी नहीं है तो इसका मतलब ये क्या हुआ? सिंपल पास्ट हुआ, सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब हुआ। तो सिंपल पास्ट में जो हेल्पिंग वर्ब होती है वो क्या होती है? डिड. तो आपको क्या लगाना पड़ेगा? Did not cut her finger. ध्यान देना यहाँ पर हमने यहाँ पर डिड क्यों यूज़ किया, क्योंकि इसमें ये कोई, इसमें कोई एस नहीं था, ठीक है, इसलिए हमने यहाँ पर क्या यूज़ किया? Did. S नहीं था, इसका मतलब ये क्या था? Simple past. अब आप बोलोगे मैम ये कैसे पता चलेगा कि ऐसे ये? देखो अभी मैंने आपको बताया कि अगर आपका जो सब्जेक्ट मतलब जिसके बारे में बात हो रहा है वो ही, she, it और कोई भी सिंगुलर हो, है ना, सिंपल प्रेजेंट टेंस में, तो इनके साथ में क्या लग जाता है? डज। एनी सिंगुलर मतलब कोई नाम भी हो सकता है, जैसे अभी यहाँ पर एनी सिंगुलर में नाम क्या था? सिमरन और रोहन, ठीक है। लेकिन यहाँ पर इस थर्ड वाले सेंटेंस में अनीता, ओके ये सिंगुलर है, लेकिन अगर सिंगुलर है और अगर ये सिंपल प्रेजेंट टेंस है तो फिर यहाँ पर तो एस होना चाहिए था कट्स में, जो कि नहीं है। इसका मतलब ये क्या हुआ? सिंपल पास्ट हुआ। और सिंपल पास्ट की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है? Did not होती है। Did not cut her finger. चलिए फोर्थ देखिए, Amit ate all the sweets. Amit ate all the sweets, यहाँ पर वर्ब का सेकंड फॉर्म दे रखा है। ईट का सेकंड फॉर्म क्या होता है? एट। अब सेकंड फॉर्म दे रखा और बोल दिया नेगेटिव बनाओ, तो अभी हमने सीखा ऊपर नेगेटिव बनाने के लिए हेल्पिंग वर्ब क्या होती है सिंपल पास्ट में? होती है डिड. लेकिन सेंटेंस में जैसे ही डिड आती है वर्ब का वापस कौन सा फॉर्म हो जाता है? फर्स्ट फॉर्म हो जाता है। तो ये जो एट है ये वापस क्या हो जाएगा? ये ईट हो जाएगा। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि एक ही सेंटेंस में आप डिड के साथ में वर्ब का वापस से सेकेंड फॉर्म यूज नहीं कर सकते, फर्स्ट फॉर्म करना पड़ता है। ओके, तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया? एट को क्या कर दिया? ईट कर दिया। लेकिन यहाँ पर कट का कट क्यों करा? क्योंकि इसके तीनों फॉर्म ही तो सेम थे ना, है ये फर्स्ट फॉर्म ही, लेकिन यहाँ पर ये सेकंड फॉर्म है, यहाँ पर ये फर्स्ट फॉर्म है। लेकिन जैसे ही डिड आया तो वो कट, क्योंकि तीनों ही फॉर्म सेम थे इसलिए आपको यहाँ पर कोई ज़्यादा डिफरेंस नजर नहीं आ रहा है। लेकिन यहाँ से आप समझ गए होंगे ये एट वाले में से कि यहाँ पर जैसे ही एट को आपने जब नेगेटिव बनाने गए तो ये एट को आपने क्या कर दिया? ईट कर दिया, क्योंकि आपने did not लगा दिया। ठीक है, क्लियर है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखो, यहाँ आपको बोला है कि rearrange the jumble words into meaningful sentence. ये जंबल वर्ड्स आएंगे, एक क्वेश्चन आता ही है ऐसा, इसको मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है। तो मीनिंगफुल सेंटेंस बनाने के लिए मैं आपको एक तरीका बना दे, बता देती हूँ। सबसे पहले तो सब्जेक्ट ढूंढो। सब्जेक्ट मतलब जिस पर्सन के बारे में बात हो रही है। सब्जेक्ट के बाद में क्या ढूंढो? वर्ब ढूंढो। कौन सी? अगर हेल्पिंग वर्ब दे रखी है तो हेल्पिंग वर्ब ढूंढो, अगर हेल्पिंग वर्ब नहीं दे रखी तो मेन। एच से हेल्पिंग, एम से मेन। तो पहले हेल्पिंग वर्ब आएगी, फिर मेन वर्ब आएगी, फिर सेंटेंस का बचा हुआ पार्ट आएगा। ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले सब्जेक्ट हमारा क्या है, ये वी। ओके, फिर हेल्पिंग वर्ब क्या है हमारी, शुड, ठीक है। फिर मेन वर्ब क्या है, प्रोटेक्ट, ठीक है। फिर फॉरेस्ट आर तो नहीं हो सकता क्योंकि आर क्या है, एक पॉजिटिव वर्ड है, पॉजिटिव प्रोनाउन है, तो इसके बाद में क्या आएगा, नाउन ही आएगा। Okay, now rearrange six one, your pen can give me you. तो यहाँ पर भी आपको क्या बोला है, रीअरेंज करना है जंबल सेंटेंस को। तो सबसे पहले तो ये प्रश्न है क्योंकि यहाँ पे प्रश्न दिख दिया, तो ये प्रश्नवाचक बनाना है, तो इसका मतलब ये वाला जो फ्रेज है तो लास्ट में ही जाएगा क्योंकि प्रश्न तो आखिरी में ही लगता है, ठीक है। अब जब प्रश्न बनाना हो आपको तो आप ध्यान रखिएगा, या तो पहले हेल्पिंग वर्ब आएगी, ओके, या या तो स्टार्टिंग में क्या आएगी, हेल्पिंग वर्ब पहले आएगी, या डब्ल्यू एच क्वेश्चन आएँगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर W H what when where कुछ नहीं दे रखा है यहाँ पर, लेकिन हेल्पिंग वर्ब दे रखी है क्या, बिल्कुल दे रखी है। ये कैन क्या है, हेल्पिंग वर्ब है, तो इसको सबसे पहले लिखेंगे क्योंकि हमको इंट्रोगेटिव बनाना है, क्वेश्चन बनाना है। फिर उसके बाद में हेल्पिंग वर्ब के बाद में क्या आता है, सब्जेक्ट आता है, तो सब्जेक्ट ये रहा, सब्जेक्ट के बाद में क्या आती है, वर्ब, वर्ब ये रही, me your pen, your pen last में जाएगा क्योंकि ऑलरेडी ये फ्रेज और क्वेश्चन आ रहा है इसके अंदर, तो सेंटेंस क्या जाएगा, can you give me your pen, ठीक है। सेवेंथ वाला देखो, यहाँ again the same question, rearrange the jumble words into meaningful sentence. तो सबसे पहले तो आप अपना सब्जेक्ट ढूंढो, क्या सब्जेक्ट इसका, देखो सब्जेक्ट इसका क्या हो जाएगा, द यंग मैन, ओके। अब यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है तो हेल्पिंग वर्ब लेंगे, अभी मैंने आपको बताया अगर हेल्पिंग वर्ब दी है सेंटेंस में तो हेल्पिंग वर्ब पहले, फिर उसके बाद मेन वर्ब, फिर ड्रेस्ड आपकी मेन वर्ब है, इसको ड्रेस कर दो, फिर पुअरली ये एडवर्ब उसका लास्ट में आ जाएगा। किस तरह से ड्रेस करा हुआ था वो, पुअरली, है ना। ना यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया है, यहाँ पर फिर से आपको मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना है, यहाँ पर क्वेश्चन दे रहेगा तो क्वेश्चन मार्क तो लास्ट में चले जाएगा। क्वेश्चन बनाने के लिए अभी मैंने बताया सबसे पहले क्या आती है, हेल्पिंग वर्ब आती है अगर क्वेश्चन बनाना है तो। तो यहाँ पर आपकी हेल्पिंग वर्ब क्या है, कैन। हेल्पिंग वर्ब के बाद क्या आता है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट जिसके बारे में बात हो रही है, यहाँ पर यू के बारे में हो रही है, यू क्या कर रहा है, कोई वर्ब आएगी अब, सिंग, यहाँ पर सिंग आ गई, अ सॉन्ग, तो सेंटेंस हो जाएगा can you sing a song, okay, इस तरह से बनाएँगे। अगेन हियर अनदर क्वेश्चन, यहाँ लिखा I stand on one leg can, तो यहाँ पर फुल स्टॉप दे रखा, मतलब ये तो सिंपल सेंटेंस ही बनेगा। तो सिंपल सेंटेंस का कंस्ट्रक्शन क्या रहेगा, सब्जेक्ट पहले होगा, फिर आपकी हेल्पिंग वर्ब होगी, फिर मेन वर्ब होगी, फिर रेस्ट पार्ट हो जाएगा, है ना। चलिए, तो यहाँ पर आ गया I can stand on, preposition है वन लेग, है ना, I can stand on one leg. Children are playing in the park, change into present perfect. देखो प्रेजेंट परफेक्ट बोला है, ये एक टेंस है, परफेक्ट जब भी आएगा तब वर्ब की कौन सी फॉर्म आएगी, थर्ड फॉर्म आएगी, ध्यान रखना। और प्रेजेंट परफेक्ट है तो प्रेजेंट में हेल्पिंग वर्ब क्या हो जाएगी, हैज और हैव।
हैज और हैव. प्रेजेंट परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब हैज और हैव होती है। हैज जो है वो सिंगुलर के साथ लगता है और हैव जो है वो किसके साथ लगता है? प्लूरल के साथ लगता है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको जो सेंटेंस दे रखा है, ये कौन सा सेंटेंस दे रखा है? ये दे रखा है कंटिन्यूअस। कंटिन्यूअस दे रखा है, कैसे पता चला? प्रेजेंट कंटिन्यूअस, कंटिन्यूअस में आईएनजी फॉर्म होता है वर्ब का, वर्ब का आईएनजी फॉर्म है और ये जो है आर, ये प्रेजेंट की हेल्पिंग वर्ब होती है, तो ये सेंटेंस क्या हो गया, मतलब कौन सा टेंस हो गया? प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो गया। लेकिन हमको तो क्या करना है, प्रेजेंट परफेक्ट, तो प्लेइंग का तो थर्ड फॉर्म प्लेड हो जाएगा। और मैंने अभी बताया था प्रेजेंट परफेक्ट की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, हैज या हैव होती है। हमने हैव इसलिए लगाया क्योंकि यहाँ पर चिल्ड्रन था, एक से ज़्यादा बच्चे हैं। जब एक से ज़्यादा लोग होंगे तो वहाँ पर हैव आएगा और सिंगुलर अगर है तो हैज आएगा, ठीक है। चलिए इलेवेंथ देखो, Anita played hockey, present indefinite बनाना है। प्रेजेंट इंडेफिनेट कंफ्यूज मत हो जाना भाई, ये कौन सा टेंस आ गया, ये सिंपल प्रेजेंट टेंस ही है। सिंपल प्रेजेंट टेंस का ही दूसरा नाम प्रेजेंट इंडेफिनेट है, ओके। तो प्रेजेंट इंडेफिनेट बोला है मतलब वर्ब के साथ में हमको क्या करना पड़ेगा, अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट देखते हुए वर्ब के साथ एक्शन लेना पड़ेगा हमको। यहाँ लिखा Anita sorry Ankit played hockey, ठीक है। यहाँ पर वर्ब का कौन सा फॉर्म है, सेकंड फॉर्म। लेकिन सिंपल प्रेजेंट टेंस में तो वर्ब का कौन सा फॉर्म आता है, फर्स्ट फॉर्म आता है। और अगर आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब में क्या लग जाती है, या तो एस लगता है या आई ई एस लगता है या ई एस लगता है। या अंकित सिंगुलर है इसलिए हमने प्ले में क्या लगा दिया, एस लगा दिया। अभी हम ऊपर भी सीख के आए हैं, ऊपर फर्स्ट सेकंड थर्ड क्वेश्चन इसी से रिलेटेड थे, ठीक है। क्वेश्चन ट्वेल्व देखो, they walked in the dark, change the sentence to past continuous. Past continuous, continuous है मतलब वर्ब में क्या लग जाएगी, वर्ब में आईएनजी तो रहेगा ही, लेकिन यहाँ पास्ट की बात हो रही तो पास्ट के लिए हेल्पिंग वर्ब या तो लगेगी वॉज या लगेगी वर, ओके। तो यहाँ लिखा है they walked in the dark, they क्योंकि ये प्लूरल है तो प्लूरल के साथ क्या लगेगा, वर, जो कि यहाँ लगा हुआ है। क्योंकि वॉक्ड मेन वर्ब है और कंटिन्यूअस बतानी तो वॉक का क्या हो जाएगा, वॉकिंग। मैंने अभी बताया वर्ब की आईएनजी हो जाती है कंटिन्यूअस टेंस में और रेस्ट ऑफ द सेंटेंस आ जाएगा इन द डार्क। तो सेंटेंस हो जाएगा they were walking in the dark, okay. He saw a snake, thirteenth question, change into past perfect. देखो परफेक्ट का मतलब ही होता है वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा दो इधर, ठीक है। तो सौ का जब तक आपको वर्ब की तीनों चारों फॉर्म याद नहीं होगी ना, हम टेंस प्रॉपर नहीं कर पाएंगे, ये तो पता होनी ही चाहिए आपको। तो सी होता है, सी का सेकंड फॉर्म होता है सौ और थर्ड फॉर्म होता है सीन, ठीक है। तो जो वर्ब है आपकी वो तो किसी टेंस में चली जाएगी, कौन से फॉर्म में चली जाएगी, थर्ड फॉर्म में चली जाएगी। तो सौ का तो हमने कर दिया सीन। क्योंकि ये पास्ट है तो पास्ट के लिए जो हेल्पिंग वर्ब लगती है, पास्ट परफेक्ट के लिए जो हेल्पिंग वर्ब लगती है वो होती है हैड।
जैसे अभी हम ऊपर जो करके आए थे उस प्रेजेंट परफेक्ट में हैज़ हैव थी, लेकिन अब ये पास्ट परफेक्ट है तो यहाँ पर क्या होगी? हैड। और यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी बात है कि आप सारे ही सब्जेक्ट, चाहे कोई भी हो, सिंगुलर हो, प्लूरल हो, कोई भी सब्जेक्ट हो, आप उसके साथ में हैड लगा सकते हैं। एक ही हेल्पिंग वर्ब होती क्योंकि पास्ट परफेक्ट में, जो कि होती है हैड, है ना, ये अच्छी बात है इसमें। फोर्टीन क्वेश्चन देखो, यहाँ पर आपको सेंटेंस को कंबाइन करना है। He is rich, he is not happy, मतलब वो अमीर है लेकिन हैप्पी नहीं है, तो भी यहाँ पर आपको येट, येट बोला है, येट का मतलब होता है तो भी, तो कुछ नहीं करना, दोनों सेंटेंस के बीच में येट लगा के जोड़ देना sentence. Okay, he is rich yet he is not happy. Fifteen question बोल रहा है the train was delayed, the weather was bad. Train late हो गई, वेदर बैड था, रीजन देना है बिकॉज, तो ट्रेन का डिले होने का रीजन क्या है? वेदर है। तो कुछ नहीं, दोनों सेंटेंस के बीच में क्या लगा दो? बिकॉज लगा दो और सेंटेंस बना दो, लास्ट में फुल स्टॉप लगा देना, ठीक है। लिखा he is very tired, he can not work any more. देखिए यहाँ पर आपको बोला है सो दैट, ठीक है। अब सो दैट यहाँ पर किस चीज से रिप्लेस होगा? सो का मतलब होता है बहुत, और वेरी का मतलब भी क्या होता है? बहुत, ठीक है। तो जो ये सो वर्ड है ना, ये किसको रिप्लेस करेगा? ये वेरी को रिप्लेस करेगा, और दोनों सेंटेंस के बीच में क्या लग जाएगा? दैट लग जाएगा। तो सेंटेंस क्या हो जाएगा? He is so tired that he can not work any more. वो इतना थक गया है कि वो और काम नहीं कर सकता, ठीक है। सेवनटीन क्वेश्चन देखो, he worked very hard, he could not pass the exam. Combine the sentence using but, मतलब बहुत मेहनत करी लेकिन वो पास नहीं हो सका। तो कुछ नहीं, सिंपल है ये तो। He worked very hard but he could not pass the exam. दोनों सेंटेंस के बीच में बट लगा दो, लास्ट में फुल स्टॉप लगा दो। ओके, एटीन्थ देखो, अजय इज इल, अजय बीमार है। He has not come to school today, वो आज स्कूल नहीं आया है। कुछ नहीं करना है, सो लगाना है। सो का मतलब यहाँ क्या है? इसलिए, रीजन दे रहे हैं हम एक तरह से, है ना, कि उसके आने का रीजन क्या है भैया, वो इल है। तो Ajay is ill so he has not come to school today. Very simple. It was good idea, it was a dangerous idea. Combine the sentence using but. देखो यहाँ पर एक ही बात हो रही है, एक ही चीज़ को लेके कि ये जो था ना, आपने जो भी चीज़ बताई वो एक गुड गुड आइडिया था और वो क्या था, डेंजरस आइडिया भी था, ठीक है ना। तो आपको यूज़ करना है बट। तो आप इसको सेंटेंस को क्या कर देंगे, it was dangerous but a good idea, मतलब वो थोड़ा खतरनाक तो था लेकिन अच्छा आइडिया था। आपको सेंटेंस को क्या करना पड़ेगा, फ्लिप करना पड़ेगा। पूरा सेंटेंस फ्लिप होगा इधर से इधर, लेकिन इट वॉज आपको एक ही बार यूज़ करना है क्योंकि हम एक ही चीज़ के बारे में इसमें बात कर रहे हैं, तो रिपीट नहीं करना है कि it was dangerous idea but it was a good idea. इसको रिपीट करने की, इट वॉज को रिपीट करने की इधर ज़रूरत नहीं है, है ना।
<coughs> Sorry, my cat was hungry, it had not eaten breakfast. यहाँ पर आपको बताना है कि हंग्री तो उसने क्या करा, खाना नहीं खाया क्योंकि वो हंग्री थी, उसने ब्रेकफास्ट नहीं किया इसलिए वो हंग्री थी। तो माई कैट वाज हंग्री, क्यों हंग्री थी? Because it had not eaten breakfast. 21, she went to work, she did not want to go, मतलब वो काम पे चली गई लेकिन वो जाना नहीं चाहती थी। तो अच्छा, काम पे चली गई ये पहले हुआ होगा कि उसका ना जाने का मन पहले हुआ होगा? ये पहले हुआ होगा ना। तो इसलिए हमको क्या करना पड़ेगा, जब हम कंबाइन करेंगे सेंटेंस को, इसको फ्लिप करना पड़ेगा। इस सेंटेंस को हम पहले लिखेंगे और पहले वाली बात को हम बाद में लिखेंगे। She did not want to go, वो जाना नहीं चाहती थी, but she went to work, but वो वहाँ पर चली गई, काम पर चली गई, है ना। A book can be a lot of fun to read, a book can be boring. देखो यहाँ पर आपको एक ही बुक के बारे में, मतलब किसी एक पर्टिकुलर बुक के बारे में नहीं, मतलब किसी भी बुक के बारे में बोल रहे हैं कि एक किताब पढ़ना, कोई भी किताब पढ़ना फन भी हो सकता है, बोरिंग भी हो सकता है। और तो ऑप्शन है यहाँ पर, है ना, दो ऑप्शन है कि वही किताब आपके लिए बोरिंग भी हो सकती है या फन भी हो सकती है। तो हम कैसे बनाएँगे, a book can be boring और अ लॉट ऑफ फन, दोनों हो सकती है, बोरिंग भी हो सकती है और a lot of fun to read भी हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर हमको, यहाँ पर a book can be, a book can be एक ही बार लिख के हमको ये ऑप्शंस हैं कि ये ऐसी भी हो सकती है, बोरिंग भी हो सकती है, lot of fun to read भी हो सकती है, इन दोनों के बीच में और लगाना है आपको। 23 देखो, he wanted to be doctor, वो डॉक्टर बनना चाहता था। He could not stand the sight of blood, but क्या है यहाँ पर कि वो मतलब खून का कतरा भी नहीं देख सकता था। अब देखो, खून का कतरा भी नहीं देख सकता था और डॉक्टर भी बनना चाहता था, है ना। तो यहाँ पर आपको बोला येट। अब मुझे बताओ, डॉक्टर पहले बना होगा कि ये वाली जो प्रॉब्लम है उसको, कि ब्लड को देखना प्रॉब्लम है उसको नहीं देख पाता, ये चीज़ उसके साथ पहले है, ये चीज़ पहले से पहले है ना, तो भी वो क्या बनना चाहता है, डॉक्टर बनना चाहता है। तो आपको फ्लिप करना पड़ेगा, इस सेंटेंस को इधर किधर लाना पड़ेगा, पहले आगे लाना पड़ेगा। He could not stand the sight of the blood yet, तो भी he wanted to be a doctor. Okay, यहाँ पर थोड़ा फ्लिप करेंगे सेंटेंस को। 24 वाला देखिए, Karan is too weak to walk himself. Karan इतना कमजोर है कि खुद से नहीं चल सकता। तो टू और जो टू है ये होता है एक तरह का पेयर, पेयर कंजक्शन है ये, ठीक है ना, टू और टू, और इसको आपको रिप्लेस करना है सो that से। सो that से जब आप रिप्लेस करेंगे तो आप इस टू की जगह तो सो लगा देंगे, फिर इस दैट को इस टू की जगह लगा देंगे, और फिर जो नेक्स्ट सेंटेंस बनेगा पूरा, जो क्लॉज बनेगा वो नेगेटिव बनाना पड़ेगा आपको। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर उसकी वीकनेस की बात हो रही है जो कि नेगेटिव बात है, तो सेंटेंस को उधर क्या करना पड़ेगा, नेगेटिव। तो सेंटेंस क्या हो जाएगा, Karan is so weak that he can not walk himself. इतना कमजोर है कि वो खुद से चल नहीं सकता।
Simran is too poor to deposit her fee, rewrite using so that in place of too to. इस टू और इस टू की जगह क्या लगा दो, सो दैट लगा दो। ओके, एंड दैट के बाद में सेंटेंस क्या कर दो, शी लगा के, शी कैन नॉट लगा के सेंटेंस को नेगेटिव बना दो। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ क्या बोल रहे हैं कि सिमरन इज टू पुअर, वो इतनी गरीब है कि अपनी फीस नहीं दे सकती। ठीक है, तो देखिए यार, गरीब होना कोई अच्छी बात नहीं होती, जिनके साथ ये प्रॉब्लम होती है they know it very well कि क्या इश्यूज रहते हैं उनके साथ में, है ना। तो ये है तो नेगेटिव चीज़ ही ना, तो इसीलिए आपको क्या करना पड़ रहा है, यहाँ पर इस सेंटेंस को नेगेटिव में लिखना पड़ रहा है, कैन नॉट लगाना पड़ेगा तभी इसका मीनिंग निकल के आएगा। ठीक है, he is too weak to lift this box, मतलब वो इतना वीक है कि इस बॉक्स को नहीं उठा सकता। अगेन टू और टू की जगह क्या बोला है आपको, टू और टू की जगह क्या लगाना है, सो और दैट लगाना है। तो आप क्या करेंगे, इस टू की जगह तो सो लगा देंगे, इस टू की जगह दैट लगा देंगे। और अभी बताओ मुझे क्या करेंगे आप, क्योंकि ही के बारे में ही बात हो रही है ना, कुछ नहीं, ही कैन नॉट लगा देना। यहाँ सिमरन थी तो हमने शी कैन नॉट लगाया था, सिमरन लड़की है उसके लिए शी यूज होगा, यहाँ पर तो ही दे रखा है बॉय, तो यहाँ पर हम ही यूज करेंगे। ओके, अगर यहाँ राहुल होता तो हम, तो भी हम इधर क्या यूज करते, फिर ही यूज करते ना, क्योंकि बॉय के लिए तो ही और गर्ल के लिए क्या लगा देंगे हम, शी। चलिए twenty seventh question, he eats bananas, change into passive. देखिए पैसिव बनाने के लिए आए ना तो आपको इतना पता होना चाहिए कि पैसिव वॉइस में वर्ब की, वर्ब की कौन सी फॉर्म लगती है, थर्ड फॉर्म लगती है। और थोड़े से कंस्ट्रक्शन भी चेंज होते हैं, जैसे कि सबसे पहले हम ऑब्जेक्ट की बात करते हैं, फिर हम हेल्पिंग वर्ब की बात करते हैं, एच वी मतलब हेल्पिंग वर्ब्स आती हैं, फिर क्या आती है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, ठीक है, वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, प्लस बाय होता है इसके अंदर, और प्लस आपका क्या होता है, सब्जेक्ट होता है। ठीक है, पैसिव वॉइस में ऑब्जेक्ट की बात पहले और सब्जेक्ट लास्ट में चला जाता है। तो यहाँ लिखा ही ईट्स बनाना, तो ये जो ही है इसने खाया क्या, बनाना, तो बनाना इसका क्या था, ऑब्जेक्ट था, तो इसको आप क्या लिखेंगे, आगे लिखेंगे। तो बनानास आर ईटन क्यों लिखा हमने, क्योंकि ईट्स की जो थर्ड फॉर्म होती है ईटन होती है, ईट सॉरी ईट की जो थर्ड फॉर्म होती है ईटन होती है, ईट एट ईटन। और पैसिव वॉइस में वर्ब की तीसरी क्रिया, वर्ब की तीसरी क्रिया यूज होती है, ईटन बाय हिम। ही जब पीछे जाएगा तो क्या बन जाएगा, हिम बन जाएगा। और क्योंकि ये सिंपल प्रेजेंट टेंस था तो सिंपल प्रेजेंट टेंस में हेल्पिंग वर्ब जो होगी वो इज एम आर होगी, इसलिए हमने यहाँ पर क्या लगाया है, आर लगाया है, क्योंकि बनानास क्या है, प्लूरल है, यहाँ एस लगा हुआ है ना, प्लूरल के साथ में क्या लगेगा, आर। और अगर एक बनाना होता तो हम इज लगाते हैं, और यहाँ पर आई होता कभी, फॉर एग्जाम्पल किसी सेंटेंस में ऐसा कुछ हुआ कि आई हुआ तो आई के साथ तो आपको पता है ना क्या लगता है, एम। ट्वेंटी एट देखो, they played hockey change into passive voice. अब देखो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि ये आपका ऑब्जेक्ट है, ये आपकी वर्ब है जो कि सेकंड फॉर्म है, और ये आपका क्या है, सब्जेक्ट। लेकिन हमको पैसिव वॉइस बनाना है तो हमको जो हॉकी पहले लिखना पड़ेगा।
अब क्योंकि यहाँ पर ईडी आ रहा है मतलब पास्ट है, और पास्ट की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, या तो होती है वॉज या होती है वर पैसिव वॉइस में, ठीक है। अब हम हॉकी तो एक ही गेम है, कोई बहुत सारे हॉकीज टाइप से तो नहीं, इसलिए हमने वॉज लगाया। और प्लेड, प्लेड ही रहेगा क्योंकि वर्ब जो होता है प्ले, उसका थर्ड फॉर्म भी प्लेड ही होता है। फिर बाय लगाएँगे, दे जब पीछे जाएगा तो क्या बन जाएगा, देम। ओके, ये ध्यान रखना है हमको, दे मत कर देना है यहाँ पर ना। The boys are flying kites, change into passive voice, इसको भी पैसिव वॉइस बनाने के लिए बोला है आपको। यहाँ पर चेक करना, the boys are flying kites, कौन सा टेंस है सबसे पहले तो यहाँ से पता चला प्रेजेंट, यहाँ से पता चला कंटिन्यूस। अभी मैंने आपको बताया था ना, वर्ब में आईएनजी होती तो कंटिन्यूस होता है, लेकिन उसके पहले क्या देख लो, उसकी हेल्पिंग वर्ब देख लो कि पास्ट की है, प्रेजेंट की कि फ्यूचर की है। प्रेजेंट की है तो कौन सा टेंस हो जाएगा, प्रेजेंट कंटिन्यूस, तो ये प्रेजेंट की, इज एम आर का की होती है प्रेजेंट की। ओके, वॉज वर पास्ट की, will be future की। ओके, कंटिन्यूस टेंस की बात कर रही हूँ मैं। तो जब आप कंटिन्यूस टेंस का पैसिव बनाते हैं तो कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है, जैसे कि आपको वर्ब का तो थर्ड फॉर्म ही आएगा, यहाँ पर फ्लाइंग है तो फ्लाइंग का थर्ड फॉर्म क्या हो जाता है, फ्लोन, वो तो आप कर दोगे। लेकिन क्योंकि ये कंटिन्यूस टेंस है और कंटिन्यूटी निरंतरता दिखाने के लिए आपको आईएनजी फॉर्म वाली वर्ब भी इंट्रोड्यूस करना पड़ेगी, जो क्या क्या होती है, बी बीन होती है, तो आपको बीन लगाना पड़ेगा। अच्छा, हम ये बीन नहीं लगाते ना तो फिर सिंपल प्रेजेंट टेंस के पैसिव वॉइस में और प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस के पैसिव वॉइस में कोई चेंज नज़र नहीं आता। अगर ये बीइंग अगर मैं नहीं लगाऊं तो ये तो सिंपल प्रेजेंट टेंस का ही पैसिव हो गया, है ना। तो बीइंग लगाना क्यों ज़रूरी है, इसलिए ज़रूरी क्योंकि आईएनजी है, निरंतरता दिखाने के लिए ये आईएनजी बीइंग वाली वर्ब आपको इंट्रोड्यूस करना पड़ेगी। तो सबसे पहले तो आप क्या लिखेंगे, काइट्स, क्योंकि आपका ऑब्जेक्ट है तो इस तरह आ जाएगा। क्योंकि काइट्स प्लूरल है तो उसके साथ क्या लगाएँगे हम, आर. बीइंग क्यों लगाया, क्योंकि यहाँ पर आईएनजी था, ठीक है, इसको ऐसे ही याद रखो आप, यहाँ पर आईएनजी यहाँ पर बीइंग आएगा पैसिव में, ठीक है। फिर फ्लाइंग का थर्ड फॉर्म क्या होता है, फ्लोन, ये हमने कर दिया। बाय, और यहाँ पर क्या आएगा, पीछे जाएँगे तो द बॉयज, तो द बॉयज ही हो जाएगा। ओके, थर्टी वन देखो, Seema has written a letter, change it to passive. तो सबसे पहले इसको पहचानो टेंस कौन सा है, has written, has present, written third form, perfect, present perfect है। तो प्रेजेंट परफेक्ट का जब आप पैसिव बनाएँगे, ओके, तब आप क्या करेंगे, आप एक हेल्पिंग वर्ब और इंट्रोड्यूस करेंगे जो होती है बीन। <clears throat> जैसे यहाँ पर आईएनजी था तो आप बीइंग कर रहे थे, लेकिन अब यहाँ पर क्योंकि ये प्रेजेंट परफेक्ट है तो परफेक्ट के लिए आपको क्या ही करना पड़ेगी, बीन करना पड़ेगी, ओके, परफेक्ट दिखाने के लिए।
तो अ लेटर ऑब्जेक्ट है, ये आगे आ जाएगा। अ लेटर सिंगुलर है तो आप हैज़ लगा दोगे। फिर बीन लगाना पड़ेगी क्योंकि टेंस कौन सा है, प्रेजेंट परफेक्ट का है, और प्रेजेंट परफेक्ट में ऑलरेडी वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है तो वर्ब चेंज नहीं होगी क्योंकि पैसिव में भी थर्ड चाहिए और ये ऑलरेडी थर्ड ही है। और बाय लगा के हम क्या कर देंगे, सीमा कर देंगे, ठीक है। क्योंकि ये नेम है, थर्ड पर्सन सिंगुलर है, इसलिए सीमा का नाम पीछे जाके भी सीमा ही रहे, रहेगा। ओके, चलिए। Pramod sells toy in the market, change into interrogative. Interrogative बनाने के लिए बोल रहा है आपको। इंट्रोगेटिव का मतलब होता है प्रश्नवाचक बनाना है। तो सबसे पहले तो टेंस पहचानो। अगर टेंस में हेल्पिंग वर्ब नहीं दिख रही, जैसे is M R, यहाँ पर कुछ भी नहीं दिख रहा हमको, यहाँ पर दिख रहा है सिर्फ ये सब्जेक्ट प्रमोद और फिर दिख रहा है सेल्स जो कि ये वर्ब है, और इसमें दिख रहा है एस। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले ऊपर हम सीख के आए थे कि जब एस होता है वर्ब में तो उसकी हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, डज, ठीक है। क्योंकि हम जब इंट्रोगेटिव बनाते हैं तो हमें हेल्पिंग वर्ब की ज़रूरत पड़ती है, उसी की हेल्प से क्या बनता है, क्वेश्चन बनता है। तो हम क्या करेंगे, does Pramod sell toys in the market and question mark लगाएँगे। जैसे ही आप डज लगाएँगे तो इस सेल में से क्या हटेगा, एस हट जाएगा, जो कि अभी हम सीख कर आए थे। आपको कुछ नहीं करना है, इस पूरे सेंटेंस के आगे सिर्फ डज लगा देना है, वो भी कब, अगर वर्ब में क्या दिख रही हो, एस दिख रही हो लास्ट में। जैसे यहाँ पर सेल, तो सेल्स हो गया, एस आ रहा है ना यहाँ पर, क्यों आ रहा है, क्योंकि सिंपल प्रेजेंट टेंस है, है ना। तो डज लगाएँगे और पूरा सेंटेंस एज इट इज लिख देंगे, और फिर सेल में से यहाँ से क्या हटा देंगे, ये पीछे वाला एस हटा देंगे, यहाँ पर पीछे एस नहीं लगाएँगे। You have taken tea, change into interrogate. अब देखो यहाँ पर हमको हेल्पिंग वर्ब दे रखी है हैव, ऊपर नहीं थी तो हमको पता, हाँ, ऊपर नहीं थी लेकिन हमको तो ये नॉलेज में है ऑलरेडी, हम सीख के आए हैं। क्या सीख के आए हैं कि सिंपल प्रेजेंट टेंस की हेल्पिंग वर्ब क्या होती है, या तो होती है डू या होती है डज, लेकिन यहाँ इस सेंटेंस में ऑलरेडी हेल्पिंग वर्ब दे रखी है जो कि है हैव। तो कुछ नहीं करना है, इस हैव को उठा के आगे रख देना और पूरा सेंटेंस एज इट इज लगा के क्वेश्चन मार्क, इंट्रोगेटिव मतलब क्वेश्चन मार्क होना चाहिए लास्ट में। तो have you taken tea, have you taken tea, यहाँ पर हमको डज वज लगाने की जरूरत क्यों नहीं है, क्योंकि तो ऑलरेडी हमारा कौन सा टेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट है, और प्रेजेंट परफेक्ट में हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर ऑलरेडी है, ये हैज दे, सॉरी ये हैव दे रखी है, इसी को यूज करके हम क्या बना लेंगे, इंट्रोगेटिव बना लेंगे। फिर थर्टी फोर्थ क्वेश्चन देखो, you went there yesterday, change into interrogative, यहाँ पर भी इंट्रोगेटिव बनाना है। तो देखो यहाँ पर दे रखा है वेंट, जो कि गो का सेकेंड फॉर्म होता है। सेकेंड फॉर्म मतलब सिंपल पास्ट, और सिंपल पास्ट मतलब हेल्पिंग वर्ब डिड, है ना। तो डिड क्या करना है, इंट्रोगेटिव में आपको हेल्पिंग वर्ब आगे रख दी और पूरा सेंटेंस, और मैंने अभी आपको बताया था जैसे ही डिड आता है तो वर्ब का कौन सा फर्स्ट, कौन सा फॉर्म हो जाता है, वापस फर्स्ट फॉर्म हो जाता है। तो did you go there yesterday, went का वापस क्या हो जाएगा, गो। और ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि हम सेंटेंस में क्या लगा रहे हैं, डिड। ये कैसे पता चला, क्योंकि सेंटेंस में वेंट था जो कि गो का सेकेंड फॉर्म होता है।
चलिए thirty five question, he is taller than you, change into positive degree. Positive degree मतलब ये जो आपको एडजेक्टिव दे रखा है, है ना, जैसे वर्ब की चार फॉर्म होती है ना, ऐसे ही एडजेक्टिव की थ्री डिग्रीज होती है। एक होती है पॉजिटिव डिग्री, एक होती है कंपैरेटिव डिग्री, कंपैरेटिव होती है, और एक होती है सुपरलेटिव। एक क्या होती है? सुपरलेटिव, जो सबसे हाईएस्ट डिग्री होती है। ओके, अगर कोई शब्द है, जैसे मैंने लिखा स्मॉल, ठीक है, ये है पॉजिटिव, फिर मैंने लिखा स्मॉलर, ये है कंपैरेटिव, फिर मैंने लिखा स्मॉलेस्ट, ये है सुपरलेटिव। ये कौन सी है? सुपरलेटिव, ठीक है ना। लेकिन यहाँ आपको क्या बोल दिया, आपको बोला कि ये जो टॉलर है, जो कि कंपैरेटिव डिग्री है, इसकी कौन सी डिग्री यूज करो? पॉजिटिव डिग्री यूज करो। और सेंटेंस का क्या नहीं बदलना चाहिए? मीनिंग भी नहीं बदलना चाहिए। यहाँ लिखा he is taller than you, मतलब ये, आ, वह आपसे हाइट में क्या है? लंबा है। तो आपको अगर इसकी पॉजिटिव डिग्री बनानी है तो सेंटेंस को आपको क्या करना पड़ेगा? नेगेटिव, और आपको फ्रेज यूज करना पड़ेगा नॉट एस डैश एस। एक फ्रेज होता है नॉट एस डैश एस, और इस डैश में क्या लगता है? पॉजिटिव डिग्री। टॉलर का क्या हो जाता है? टॉल। पॉजिटिव डिग्री मतलब क्या, उनसी फर्स्ट डिग्री ना, तो टॉलर तो कंपैरेटिव, तो फर्स्ट कौन सी हुई? टॉल हुई ना। आपको क्या करना पड़ेगा, सेंटेंस को फिर रीराइट करना पड़ेगा, थोड़े से चेंज करके आपको लिखना पड़ेगा यू आर, मतलब आप उसके जितने टॉल नहीं है, you are not as tall as him. He जब पीछे जाता है तो क्या हो जाता है? हिम हो जाता है। और इस तरह से क्या बन जाएगी, पॉजिटिव डिग्री में ये शिफ्ट हो जाएगा। थर्टी सिक्स क्वेश्चन, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका एक क्वेश्चन एग्जाम में आता ही है हमेशा, आप अच्छे से समझ लीजिएगा। थर्टी सिक्स क्वेश्चन बोल रहा है अनलेस यू वर्क हार्ड, जब तक आप कड़ी मेहनत नहीं करते यू कैन नॉट पास, आप पास नहीं हो सकते। यूज करना है इफ किसकी प्लेस पे? अनलेस। सबसे पहले तो अनलेस जो शब्द होता है, ये अनलेस जो शब्द होता है ना, ये होता है नेगेटिव। <clears throat> ये क्या होता है? नेगेटिव होता है। ओके, तो ये जिस सेंटेंस में लगेंगे ना, वहां पर वापस से not, do not, did not, have not, ये सब लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अपने आप में ही क्या है, नेगेटिव है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, इस अनलेस की जगह इफ लगाना है। देखो अनलेस लगा हुआ था तो इस सेंटेंस में यहाँ पर क्या था, ये यहाँ तक देखो, ये कॉमा है ना, ये यहाँ तक एक सेंटेंस है, फिर यहाँ से ये दूसरा सेंटेंस है। इस अनलेस की जगह आप जैसे ही इफ लगाएंगे, जैसे ही इफ लगाएंगे तो आपको सेंटेंस को नेगेटिव करना पड़ेगा। ऐसा इसलिए क्योंकि ये है ही नेगेटिव सेंटेंस। लेकिन अनलेस लगा हुआ था तो डू नॉट की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन इफ लगाओगे तो अब डू नॉट की ज़रूरत यहाँ पड़ेगी। और यहाँ पर डू नॉट ही क्यों लगाया है, क्योंकि इतना इतना देखो, ये टेंस कौन सा है, simple present tense. Okay, you के साथ क्या लगता है, डू, और नेगेटिव बनाना है तो नॉट लगाना पड़ेगा। तो सेंटेंस क्या हो जाएगा, अनलेस की जगह आपने लगाया if, if you do not work hard you can not pass.
थर्टी सेवेंथ देखो, if you work hard you will pass, rewrite using unless in place of if. अब इफ की जगह अनलेस लगाना है हमको, है ना, तो आपको सेंटेंस को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर जैसे आप इफ लगाओगे तो सेंटेंस आपका नेगेटिव हो जाएगा। इफ की जगह जब अनलेस लगाओगे तो सेंटेंस क्या हो जाएगा, नेगेटिव। पहले इसका मीनिंग समझ लेते हैं। इफ यू वर्क हार्ड मतलब अगर आप मेहनत करते हैं, यू विल पास, आप पास हो जाओगे। लेकिन जैसे ही आप अनलेस लगाओगे ना तो इतने इतने का मीनिंग पता है क्या हो जाएगा, अगर आप मेहनत नहीं करते हो तो अब मैं पीछे वाला सेंटेंस ये, ये बोलूंगी क्या, you will pass, you will not pass बोलना पड़ेगा ना अब तो मुझे। इसलिए जैसे ही अनलेस लगाया ना तो ये वाला सेंटेंस आपको भी क्या करना पड़ेगा, नेगेटिव करना पड़ेगा, तभी इसका मीनिंग निकल के आएगा। तो unless you work hard, if की जगह हमने अनलेस लगाया और यहाँ पर हमने क्या बना दिया, सेंटेंस को नेगेटिव बना दिया। नेगेटिव बनाने के लिए ध्यान रखिएगा हमेशा हेल्पिंग वर्ब के बाद ही क्या लगता है, नॉट लगता है। Thirty eight, if Himanshu does not act now he will lose everything, rewrite using unless at place of if. तो आपको लिखना है इफ की जगह unless, unless Himanshu acts now. जैसे ही अनलेस लगाओगे क्या हटेगा, डज नॉट हटेगा। और ऐसा क्यों हुआ, अभी मैंने बताया था अनलेस खुद ही नेगेटिव होता है, नॉट वर्ड यूज नहीं करता है। तो इफ की जगह आपने क्या करा, अनलेस करा, और जैसे ही डज हटाया, डज हटेगा तो एक्ट में क्या लग जाएगा, एस, ठीक है, and comma he will lose everything. Now 39th question, if you don't study regularly you won't learn your lesson, rewrite using unless in place of if. Rewrite using unless in place of if. If की जगह आपको क्या लगाना है, अनलेस लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पर इस इफ की जगह जैसे ही आप अनलेस लगाओगे तो ये डू नॉट हटाना पड़ेगा, क्योंकि अनलेस खुद ही अपने आप में क्या है, नेगेटिव है, एंड पूरा सेंटेंस आप एज इट इज लिख देंगे, कोई चेंज नहीं आएगा। Unless you study regularly you won't learn your lesson. Last question देख लो, Sunil is the strongest boy in the group, rewrite using comparative degree. मैंने अभी ऊपर बताया था कंपैरेटिव क्या होती है। द स्ट्रॉन्गेस्ट अगर सुपरलेटिव तो स्ट्रॉन्गर होगी, है ना। तो जब आप कंपैरेटिव डिग्री यूज कर रहे हैं तो आपको नो अदर का यूज करना पड़ता है। आप बोलेंगे no other boy in the group is stronger than Sunil, मतलब कोई लड़का ग्रुप में ऐसा नहीं है जो सुनील से लंबा, मतलब स्ट्रॉन्गर है। तो देखिए इसका मतलब कौन स्ट्रॉन्गर है, सुनील खुद ही क्या है, स्ट्रॉन्गर है ना, मीनिंग चेंज इसका नहीं हुआ। तो Sunil is the strongest boy in the group, इस मीनिंग का मतलब भी यही निकल के आ रहा है, लेकिन इसका लिखने का तरीका क्या कर दिया हमने, अलग कर दिया, क्योंकि हमको क्या बोला था, कंपैरेटिव डिग्री यूज करने के लिए बोली थी, और कंपैरेटिव डिग्री क्या होती है, स्ट्रॉन्ग की, स्ट्रॉन्गर होती है, और स्ट्रॉन्गर के बाद में हमको क्या लगाना पड़ता है, दैन लगाना पड़ता है। सुपरलेटिव में, अ, सुपरलेटिव डिग्री के आगे क्या लगता है, द लगता है। ओके, तो इस तरह से ये सेंटेंस आपके बन जाएंगे। ये थे 40 क्वेश्चंस जो, अ, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थे। ये क्वेश्चन आपको आपके एग्जाम में जो आने वाले क्वेश्चंस हैं उनको भी सॉल्व करने में हेल्प करेंगे। सो, अच्छे से इनको समझ के जाइएगा। Okay and all the best for your examination. इसके अलावा और आप अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट सेंट्रल आइडियाज़ हैं पोएम के, और फिलअप्स भी आते हैं ग्रामर में पाँच नंबर के, आप उनको भी कवर करिए। Okay, bye bye and take care.